नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर एक बार फिर से। आज हम बात करने वाले हैं HCS 2024 के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट या फिर एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हैं जो पूछे जा सकते हैं प्रीलिम्स में, उनके बारे में। तो चलिए शुरुआत करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। जो पहला क्वेश्चन है आपका वो एक प्लेट्यू के ऊपर है, पिडमोंट प्लेट्यू के ऊपर है। देखिए सवाल क्या है आपका, which of the following is an example of the Piedmont plateau? Tibetan plateau, Bolivian plateau, Malwa plateau या लद्दाख प्लेट्यू। निम्नलिखित में से कौन सा पिडमोंट पठार का उदाहरण है? तिब्बतन पठार, बोलिवियन पठार, मालवा पठार या फिर लद्दाख पठार। देखिए सबसे पहले एक चीज समझ लेते हैं कि पिडमोंट प्लेट्यू होता क्या है। प्लेट्यूज के भी कई तरह के टाइप्स होते हैं, उन्हीं में से एक आपका पिडमोंट प्लेट्यू है। देखिए प्लेट्यू क्या होगा, देखिए सिंपली आपकी ये सरफेस है, अगर इस सरफेस से आसपास की सरफेस से जो ज़मीन है वो थोड़ी सी ऊपर उठी हुई होगी तो उसको प्लेट्यू कहा जाता है। एक फ्लैट टेबल लैंड, ऊपर से फ्लैट है बिल्कुल, जिस तरह से आपका टेबल होता है उस तरह से ये आपका स्ट्रक्चर नजर आ जाएगा। एक फ्लैट टेबल लैंड है जो कि सराउंडिंग से जिसकी हाइट थोड़ी ज़्यादा है उसको बोला जाता है प्लेट्यू। ये हाइट हो सकता है आपकी 500 मीटर हो, 600 मीटर हो, 200 मीटर हो, बस ये हाइट सराउंडिंग की हाइट से थोड़ी ज़्यादा होनी चाहिए, मतलब 100 टू 100 मीटर्स का डिफरेंस होगा तो हम उसे प्लेट्यू कंसीडर कर सकते हैं। अब देखिए इन्हीं में पिडमोंट प्लेट्यू क्या होता है, ये मैंने आपको बता दिया, एक फ्लैट एरिया हो गया, फ्लैट टेबल लैंड, मतलब ऊपर से बिल्कुल फ्लैट एरिया, उसको हम प्लेट्यू बोलेंगे। इन्हीं में से एक टाइप होता है पिडमोंट प्लेट्यू का, जिसके अंदर क्या होता है, एक जमीन से जो हाइट है ऊपर उठी हुई होगी, क्योंकि प्लेट्यू बनने के लिए जो नॉर्मल आसपास की जमीन है उससे हाइट ज्यादा होनी ही चाहिए ऊंचाई, तो वो प्लेट्यू होगा। लेकिन यहाँ पर ये जो प्लेट्यू होगा ये हाइट इसकी मतलब ऊपर जाके बिल्कुल फ्लैट हो ऐसा जरूरी नहीं है, ऊपर जाके इसका स्ट्रक्चर ऐसा हो सकता है, कुछ इस तरह का आपको नजर आ जाएगा, इसको पिडमोंट प्लेट्यू कहा जाएगा। या फिर यही स्ट्रक्चर जो है आपका कुछ इस तरह का भी हो सकता है, इस तरह का भी हो सकता है, तो ये आपका पिडमोंट प्लेट्यू कहलाया जाएगा। अब देखिए मैंने आपको बताया कि जो प्लेट्यूज होते हैं वो ऊपर से फ्लैट टेबल लैंड होते हैं, तो यहाँ पर ये फ्लैट टेबल लैंड तो नहीं है, ठीक है, लेकिन इसकी हाइट जरूर सराउंडिंग की हाइट से ज़्यादा है, आसपास की जो जमीन है उससे हाइट ज़्यादा है, तो हम इसको प्लेटू में कंसिडर करते हैं, पठार कंसिडर करते हैं, लेकिन हम इसको स्पेशल कैटेगरी देते हैं पिडमोंट प्लेट्यू की, क्योंकि ऊपर से गोल नजर आएगा आपको, बिल्कुल फ्लैट नजर नहीं आएगा। तो ये जो चार ऑप्शन है इनमें से जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन सी है, मालवा प्लेट्यू। मालवा प्लेट्यू आपको यहाँ पे नजर आ जाएगा, मध्य प्रदेश और जो आपका गुजरात राजस्थान के बीच का जो हिस्सा है वहां पर आपका ये बेसिकली मालवा प्लेट्यू जो है सिचुएट करता है। और ये रहा आपका एग्जाम्पल जो पिडमोंट प्लेट्यू का है। अब आप देखेंगे कि साइड की जो जगहें हैं जो आसपास का एरिया है उसकी हाइट कम है और ये जो बीच वाला हिस्सा है या फिर ये इतना स्ट्रक्चर की मैं बात करूँ तो इसकी हाइट ज़्यादा है। तो यही आपका पिडमोंट प्लेटू का एक एग्जांपल है जो आपको देखने को मिलेगा। सो, यहाँ पर जो राइट आंसर जैसा मैंने बताया आपका मालवा प्लेटू है और मालवा प्लेटू की ये लोकेशन आपको देखने को मिल जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, ये आपके वाटरफॉल्स के ऊपर क्वेश्चन है। Bharachukki falls are in which of the following state. Bharachukki एक वाटरफॉल्स है, ये कौन से स्टेट के अंदर सिचुएटेड है? एक्चुअली जो आपका एग्जाम एक हिंट के तौर पे अगर मैं आपको बताऊँ, जो आपके शिव सुंदरम वाटरफॉल्स है उन्हीं की ही एक ब्रांच आपको ये नजर आ जाएगी, उसी रास्ते में आपको ये एक बाराचुकी फॉल्स जो नजर आ जाएंगे। तो अगर आपको शिव सुंदरम वाटरफॉल्स पता होंगे तो आपको इसका राइट आंसर भी पता होगा। तो चार ऑप्शन है आपके पास कि कहाँ पर आपका ये जो बाराचुकी वाटरफॉल्स है भारत के किस राज्य में नजर आ जाएगा, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, तमिलनाडु। तो देखिए कर्नाटक, कर्नाटका डिस्ट्रिक्ट में जो आपका ये शिमोगा वाला एरिया है, जहाँ पर आपका ये जो बाराचुक्की वाटरफॉल्स है आपको नजर आएंगे, कुछ इस तरह से नजर आएंगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट वाटरफॉल्स है। साउथ इंडिया की बात करें तो वहाँ पे बहुत सारी जगह पे आपको वाटरफॉल्स नजर आते हैं। उन्हीं में से जैसे कि बात करें शिवसुंदरम वाटरफॉल्स हो गए, जोग वाटरफॉल्स हो गए, ये सारे क्या है इंपॉर्टेंट वाटरफॉल्स है, इनकी लोकेशन के ऊपर क्वेश्चन जो है वो पूछे जा सकते हैं। अगले सवाल की बात करें, narrow water area attached with the mainland in the form of the channels known as the kayals are found in which of the among of the following state of India. Already इस तरह का जो सवाल है यूपीएससी I think 2019 के अंदर ये सवाल एग्जैक्टली नहीं बस uh, इस टॉपिक के ऊपर कयाल्स के ऊपर जो सवाल है पूछा जा चुका है। मुख्य भूमि से नालों के रूप में जुड़ा एक संकीर्ण जल क्षेत्र जिसे कयाल कहा जाता है, भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में पाए जाते हैं? कयाल्स मैं आपको दिखा देता हूँ क्या होता है। देखिए ये जो यहाँ पर इमेज दिखाई गई है ना, अगर आप इंडिया का जो मैप है वो ड्रॉ करेंगे तो आप किस तरह से मैप ड्रॉ करते हैं, आप यूं किस मैप ड्रॉ करते हैं, ठीक है। अब हम जब ड्रॉ कर रहे हैं तो हम उसके अंदर जो छोटे-छोटे चीज़ें हैं, डिटेलिंग है, उसको रिप्रेजेंट नहीं कर सकते। अगर हम उस छोटी-छोटी चीज़ों को भी रिप्रेजेंट करने लगेंगे तो हमें एक इतना बड़े साइज़ का मैप लगेगा जितना बड़ा एग्जैक्टली में इंडिया का साइज़ है, तो वो पॉसिबल नहीं है। बट अगर आप एक मान लीजिए एक हिस्सा है, मैं ये वाला हिस्सा है और इसको जूम करके देखूं तो एक पार्ट का हम मैप ड्रॉ कर सकते हैं। तो अगर हम वो मैप ड्रॉ करेंगे तो हम क्या पाएंगे कि एग्जैक्टली में जो इंडिया की कोस्ट लाइन है वो बिल्कुल स्ट्रेट इस तरह से नहीं जा रही है जैसा हमें मैप पे शो किया गया है। उसके अंदर बहुत सारे डिफॉर्मिटीज है, कहीं पे आगे है, कहीं ज़्यादा है, कहीं पीछे है, कहीं इस तरह का स्ट्रक्चर है। तो इस तरह से इंडिया की जो कोस्ट लाइन है वो जा रही है। अब ये वाला स्ट्रक्चर देखिए, यहाँ पर, यहाँ पर ये हिस्सा ऐसा है, अगर मैं इसको थोड़ा और जूम करूँ तो कुछ इस तरह से नजर आएगा, ये इस तरह का ये हिस्सा नजर आएगा इंडिया की कोस्ट लाइन में। तो यहाँ वाला ये वाला जो स्ट्रक्चर है, होता क्या है कि इसकी बात की जा रही है कि एक नैरो चैनल जो है, जो कि मेन वाटर बॉडी को लैंड एरिया से कनेक्ट कर रहा है, उस जिसको कयाल कहा जाता है, वो कहाँ पे सिचुएटेड है। तो ये जो इस तरह का स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलता है, इसमें क्या होता है, यहाँ से पानी अंदर जाता है और यहाँ पर पानी इकट्ठा हो जाता है इस जगह पर जाकर, और यहाँ पर जो पानी इकट्ठा होता है वो लेस सलाइन होता है इन कंपेरिजन टू दी जो other water of the ocean है। तो मतलब समुद्र के अंदर जितना पानी है आसपास एग्जैक्टली मान लीजिए अरेबियन सी की बात हम कर रहे हैं उस साइड में, तो यहाँ पर मान लीजिए अरेबियन सी का जो पानी है इस, इस एरिया के अंदर आ रहा है, तो यहाँ पर जो पानी अवेलेबल होगा ना वो थोड़ा सा कम सलाइन होगा, और कम सलाइन होने की वजह से वहाँ पर क्या है, इस तरह के जो पेड़ हैं, वेजिटेशन है, उनकी ग्रोथ देखने को मिलती है और ये काफी सुंदर नजर आते हैं आपको अगर आप जाएँगे। और ये देखने को कहाँ मिलेंगे, ये आपको केरला के अंदर देखने को मिलेंगे। केरला स्टेट है हमारा, केरल जो है वहाँ पर ये जो कयाल्स है उनकी लोकल लैंग्वेज में एक्चुअली इसे कयाल बोला जाता है, कयाल बैक वाटर्स। और क्योंकि यहाँ पे जो पानी होता है अंदर की तरफ जाता है और यहाँ पर जो है इस हिस्से में प्रिजर्व होकर रहता है, सैलिनिटी कम देखने को मिलेगी, उसकी वजह से वेजिटेशन होती है और बहुत ही सुंदर ये जगह नजर आती है। तो केरला के अंदर जो टूरिज्म है वो इस कयाल की वजह से भी बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है और इस तरह से जो बोट है उसके थ्रू जो टूरिस्ट जाते हैं और इस एरिया को जो है एक्सप्लोर करते हैं। सो ये जो क्वेश्चन है इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी केरला। केरला के अंदर ये जो कयाल्स है आपको देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें Brahmaputra river when it flows out of the India into Bangladesh is called as Bangashi river, Mahananda river, Jamuna river, Yamuna river. देखिए चार ऑप्शन है। सवाल है आपका कि ब्रह्मपुत्रा जब भारत से बांग्लादेश के अंदर एंटर करती है तो उसका नाम क्या होता है। अब देखिए जिनको नहीं पता है उनके लिए बता रहा हूं कि जो रिवर्स होती हैं जहां पर वो लोकेट कर रही है या फिर जहां जहां से वो गुजर रही है उसके अकॉर्डिंगली उसका नाम चेंज हो जाता है। ब्रह्मपुत्रा रिवर की बात करें तो ब्रह्मपुत्रा रिवर को ही सांगपो के नाम से भी जाना जाता है, सांगपो के नाम से तिब्बत में और यारलंग के नाम से चाइना के अंदर, यारलंग। सो ये जहां जहां से गुजरेगी वहां वहां से इसका नाम चेंज हो जाएगा। इंडिया के अंदर इसी रिवर को ब्रह्मपुत्रा कहा जाता है। तो सवाल है कि जब ये बांग्लादेश के अंदर जाती है, बांग्लादेश में एंटर करती है तो इसका नाम क्या होता है। देखिए इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन सी है, जमुना रिवर। आप यहाँ पर मैप पे देखेंगे ये आपकी ब्रह्मपुत्र रिवर जो है फ्लो कर रही है, यहाँ पर इसका नाम है यारलंग जांगपो। उसके बाद इसको सांगपो के नाम से भी जाना जाता है, तिब्बत और चाइना दोनों, मतलब ये दो नाम इसके देखने को मिलेंगे। उसके बाद ये यहाँ से एंटर करती है इंडिया के अंदर और यहाँ पर इसका नाम ब्रह्मपुत्रा हो जाता है। जब इसको यहाँ पर लोहित रिवर होगी, ये सब ज्वाइन करके एक बड़ी मेजर रिवर बनाती हैं, तो यहाँ से एज ए ब्रह्मपुत्रा फ्लो करती हैं और ये जैसे ही बांग्लादेश के अंदर एंटर करती हैं तो वहां पर इसका जो मतलब बांग्लादेश के लोग हैं इसको ब्रह्मपुत्रा के नाम से नहीं बल्कि इसको जमुना के नाम से जानते हैं। ये जमुना हो जाती है, यहाँ से आती है। अगर मैं आपको गंगा रिवर के बारे में बताऊं तो गंगा रिवर भी यहाँ से, क्योंकि गंगा रिवर इंडिया से ही ओरिजिन हो रही है और इंडिया में ही मैक्सिमम अपना रास्ता कंप्लीट करती है, बाद में जाके ये बांग्लादेश में एंटर करती है। लेकिन बांग्लादेश में एंटर करने के बाद ये रिवर भी दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाती है। मैं गंगा की बात कर रहा हूँ, ये वाला जो ब्रह्मपुत्रा वाला था इसका राइट आंसर तो जमुना है, लेकिन अगर आपका गंगा पे अगर क्वेश्चन पूछ ली जाए तो गंगा दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाती है, एक आपकी पद्मा बनती है, दूसरी आपकी हुगली रिवर बनती है। वैसे कई पार्ट्स में डिवाइड होती है, पर जो दो इंपॉर्टेंट आपकी मेन रहेगी वो हुगली और पद्मा रहेगी। तो ये भी एक क्वेश्चन है जो बनता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो ब्रह्मपुत्रा वाला था जमुना, इसका राइट आंसर है।
अगले सवाल की बात करें, large deposit of the natural uranium which promises to be the one of the top 20 of the world reserve have been found in Tummalapalle belt in which among the following states of the India. प्राकृतिक यूरेनियम के जो बड़े भंडार है, जो कि पूरे विश्व के 20 सबसे बड़े भंडारों में से एक है, वो तुमाले, तुम, तुम्बलपल्ले बेल्ट में पाए जाते हैं। और ये जो बेल्ट है आपकी कौन सी स्टेट में सिचुएट करती है, ये आपको बताना है। Option A Kerala, Tamil Nadu, Andhra Pradesh, Odisha. Uranium जो डिपॉजिट है वो एनर्जी पर्पसेस के लिए भी यूज किए जाते हैं, इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करने के लिए, अदर भी उसके बहुत सारे यूजेस हैं। तो ये जो रिजर्व मिले हैं ये आ, इंडिया के अंदर है, आपकी ये जो तुम्बलपल्ले बेल्ट है ये कौन से स्टेट में है, ये आपका सवाल पूछा गया है। तो देखिए आपके आंध्र प्रदेश के अंदर कुडप्पा हिल्स है, कुडप्पा ये हिल रेंजेज है ईस्टर्न घाट की, तो वहां पर ये जो रिजर्व है आपको देखने को मिलते हैं, ये वाली जो बेल्ट है तुम्बलपल्ले बेल्ट, ये आपकी आंध्र प्रदेश में है। तो इसका आंसर भी राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी आंध्र प्रदेश। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जो कि HCS 2024 में आपकी मदद करेंगे अगर इस इन टॉपिक्स पे कुछ क्वेश्चन आ जाते हैं। आई होप आपको ये पसंद आए होंगे। इसके अलावा आपको इन्फॉर्मेशन देना चाहूंगा कि हमारा Goyala Classes की तरफ से कई जो कोर्सेज हैं वो लॉन्च किए गए हैं। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि आपके ऑप्शनल के कोर्सेज भी अवेलेबल हैं। ऑप्शनल की बात करें तो पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, ये आपको तीन ऑप्शनल हमारे पास मिल जाएंगे और ये तीनों ऑप्शन जो होंगे आपको सिर्फ 24,999 के अंदर आप इसे अवेल कर सकते हैं। कंप्लीट ऑप्शनल की प्रिपरेशन आपको करवाई जाएगी। इसके अलावा अगर आप चाहें तो हमारा जो कंप्लीट कोर्स है, मतलब कि ऑप्शनल विद जीएस, उसे भी बाय कर सकते हैं, तो वो आपका 39,000 के अंदर पड़ेगा, 39,999, 39,999 के अंदर ये आपका कोर्स मिलेगा, जिसमें कोई भी एक ऑप्शनल जो आप चूज करना चाहे, हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी प्लस आपका जीएस का जो कंप्लीट कोर्स है 2024 के लिए आप उसे अवेल कर सकते हैं और ये आपको इतने के प्राइस के अंदर पड़ जाएगा। अगर आप अभी ज्वाइन करते हैं तो आपको स्पेशल ऑफर्स जो है वो भी देखने को मिलेंगे। आप इन कोर्सेज में किसी तरह की इन्फॉर्मेशन चाहते हैं या फिर एग्जाम से रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो वो हमारे टेलीग्राम चैनल पर आप ज्वाइन करके आपको मिल सकती हैं। इसका जो लिंक होगा आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आज के लेक्चर में फिलहाल इतना ही है। Thank you for joining us.